इस संसार में कुछ भी स्थाई नहीं है, संतुष्ट मन इस विश्व का सबसे बढ़्धा धन है, कर्म किये जाओ, फल की चिंता मत करो, भगवान प्रत्येक वस्तु में, प्रत्येक जीव में मौजूद है, आत्मा अमर है, इसलिए मरने की चिंता मत करो, आत्मा का अंतिम लक्ष्य परमात्मा में मिल जाना होता है, या इनसान नहीं, उसका मन किसी का दोस्त या दुश्मन होता है, बडपन वगुण है, जो पद से नहीं, संस्कारों से प्राप्त होता है, व्यक्ति या जीव का कर्म ही उसके भाग्य का निर्मान करता है, वर्तमान कार्य में आनंद खोज लेते हैं तब वे पूर्णता प्राप्त करते हैं प्रबुद्ध व्यक्ति के लिए गंदगी का धेर पत्थर और सोना सभी समान है आपके कर्म ही आपकी पहचान है वरना एक नाम के हजारों इंसान है धर्म केवल कर्म से होता है कर्म के बिना धर्म की क अपनी तुलना मत कीजिए आप जैसे हैं सर्वश्रेष्ट हैं बुरे कर्म करने नहीं पढ़ते हो जाते हैं और अच्छे कर्म होते नहीं करने पढ़ते हैं जो अपने मन पर नियंत्रन नहीं रखता वह स्वयम का शनय शनय शत्रु बनता जाता है बुद्धिमान व्यक्ति को समाज कल्यान के लिए बिना आसक्ति के काम करना चाहिए स्वार्थ संसार का एक ऐसा कुआ है जिसमें गिरकर निकल पाना बद्धा कठिन होता है सेहत के लिए योग और किसी की जरूरत पर सहयोग दोनों से ही जीवन बदलता है आत्म ज्यान की तलवार से काटकर अपने ह जर्मित होता है जैसा वो विश्वास करता है वैसा वो बन जाता है खब बस मान अपमान लाभानी खुश हो जाना या दुखी हो जाना ये सब मन की शरारत है जिसे तुम अपना समझ कर मगन हो रहे हो बस यही प्रसंदता तुम्हारे दुखों का कारण है उस इंसान का मंज दिल से भटक जाना तय है जिसकी संगत में नकारात्मक लोग रहते हैं। प्रेम सदैव माफी मांगना पसंद करता है और अहंकार सदैव माफी सुनना पसंद करता है। भगवान श्री सर्च कृष्ण के विचार। सिर्फ दिखावे के लिए अच्छा मत बनो मैं आपको बाहर से नहीं बलकि भीतर से जानता हूँ। जो इस लोक में अपने काम की सफलता की कामना रखते हैं, वे देवताओं का पूजन करें। व्यक्ति जो चाहे बन सकता है, यदि विश्वास के साथ इच्छित वस्तु पर लगातार चिंतन करें, शब्द उतने ही बाहर निकालने चाहिए, जिन्हें वापिस भी लेना पड़े तो खुद को तकलीफ न हो। परायों को अपना बनाना उतना मुश्किल नहीं, जितना अपनों को अपना बनाए रखना होता है। इंसान की सोच ही उसकी सबसे बड़ी पहचान है, वरना दुनिया में एक नाम के अनेक इंसान है।